कई लोग ऐसे भी होते हैं जिनका cibil score ज़ीरो होता है और ना ही उसने कोई क्रेडिट कार्ड लिया है और ना ही बैंक से कोई लोन लिया है, लेकिन उसका फिर भी cibil score ज़ीरो होता है। अगर दोस्तों आपका भी जो है cibil score ज़ीरो है तो दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप जो स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊंगा कि आप अपना cibil score को जो है 750 के ऊपर कैसे ले जा सकते हैं। तो आपको वीडियो में लास्ट तक बने रहना है। साथ ही साथ दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को नीचे सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटा प्रेस कर लेना है ताकि आपको आगे भी इस प्रकार के डेली आपको वीडियो मिलते रहेगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों अगर आपका भी जो है cibil score ज़ीरो है और आप कहीं भी लोन लेने जाते हैं बैंक में या तो आप क्रेडिट कार्ड लेने के लिए जाते हैं तो आपको वहाँ पे डायरेक्ट मना कर दिया जाता है, क्योंकि दोस्तों जब आपका cibil score ज़ीरो होता है तो बैंक वाले भी लोन देने के लिए आपको हिचकिचाते हैं, उनको लगता है कि ये विश्वसनीय नहीं है, इसीलिए आपको बैंक वाले भी लोन नहीं देते हैं। ऐसे में अगर आप यहाँ पे कहीं बैंक में लोन लेने के लिए जाते हैं तो आपको यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा मुश्किलों का सामना करना पड़ता है, क्योंकि दोस्तों जब आप यहाँ पे लोन लेने के लिए जाते हैं तो वहाँ पे सबसे पहला यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट आता है कि आपका cibil score. अगर आपका cibil score जो है 750 से ज़्यादा है यानी ऊपर है तो आपको यहाँ पे कोई भी बैंक यहाँ पे आपको आसानी से लोन दे देगा। वही आपका जो cibil score नहीं है यानी माइनस में है, जीरो है, तो इसमें आपको यहाँ पे लोन लेने या तो क्रेडिट कार्ड लेने में आपको यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा समस्या हो जाती है। साथ ही साथ दोस्तों आप कहीं भी आप बाइक वगैरह जो है कार वगैरह आप फाइनेंस पे लेते हैं और वहाँ पे आपका जो cibil score नहीं रहता है तो वहाँ पे भी आपको जो है काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट पे करके आपको यहाँ पे लेना पड़ता है। क्योंकि दोस्तों जब आपका यहाँ पे cibil score जो है 750 के ऊपर रहता है तो आपको यहाँ पे जो है सबसे कम इंटरेस्ट पे आपको यहाँ पे जो लोन और या क्रेडिट कार्ड या तो कोई भी ईएमआई पे सामान लेते हैं वो सामान आपको यहाँ पे कम इंटरेस्ट पे आपको मिल जाता है। वही आपका जो है cibil score यहाँ पे कम रहता है यानी माइनस में रहता है, जीरो रहता है, जिसके कि बैंक के पास आपका कोई हिस्ट्री ही नहीं रहता है, उसमें आप यहाँ पे उस स्थिति में आप यहाँ पे कोई लोन लेते हैं या तो आपको ई एम आई पे फाइनेंस वगैरह पे सामान लेते हैं तो उसमें आपको यहाँ पे जो अच्छा खासा इंटरेस्ट दे के आपको यहाँ पे पेमेंट करना पड़ता है यानी देना पड़ता है। ऐसे स्थिति में दोस्तों आप बहुत ही ज़्यादा टेंशन में हो जाते हैं, लेकिन आपको टेंशन में अब नहीं होना है, क्योंकि दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में जो है दो ऐसे पॉइंट बताऊंगा कि जो कि आप पॉइंट को फॉलो करके आप अपना cibil score को 750 के प्लस आप ले जा सकते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट क्या हुआ आपको यहाँ पे सबसे पहले ध्यान से सुनना है और आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर देना है, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहला पॉइंट आता है कि आप जो अपने बैंक में जो है दस दस हज़ार के छोटी छोटी एक एफडी करवा ले। जब आप बैंक में जो है एफडी करवाते हैं तो उसमें आपको यहाँ पे ओवरड्राफ्ट सुविधा के तहत आप यहाँ पे लोन ले सकते हैं, जिससे कि आप लोन लेने के बाद आप यहाँ पे इसको टाइम टू टाइम पेमेंट करते हैं तो इसमें आपका यहाँ पे cibil score भी यहाँ पे बढ़ते रहता है, क्योंकि बैंकों के पास आपका यहाँ पे क्रेडिट हिस्ट्री भी यहाँ पे अपडेट होते जाता है, ठीक है। अपडेट होने के बाद आपका यहाँ पे cibil score जो यहाँ पे बहुत ही तेज़ी से यहाँ पे बढ़ जाता है। और दूसरा जो पॉइंट है कि मैं आपको दूसरा भी पॉइंट बताऊंगा कि cibil score बढ़ाने का, बस आपको वीडियो को लाइक कर देना, क्योंकि दोस्तों जब आप वीडियो को लाइक करते हैं तो मुझे यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है आगे की वीडियो बनाने के लिए। तो दोस्तों दूसरा जो पॉइंट है कि आप जो है कोई भी बैंक का क्रेडिट कार्ड ले सकते हैं। वैसे तो दोस्तों क्रेडिट कार्ड जब लेते हैं बहुत सारे बैंक ऐसे भी होते हैं जो कि यहाँ पे cibil score उसमें इंपॉर्टेंट ही नहीं करता है। अगर आपको यहाँ पे Credit Card Apply करने के लिए नहीं आता है तो मैंने ऑलरेडी उसके ऊपर वीडियो बना दिया है, आप इस वीडियो को देख करके जो आप Credit Card Apply कर सकते हैं। आप जो भी क्रेडिट कार्ड के लिए एलिजिबल होंगे वही आप क्रेडिट कार्ड यानी ले सकते हैं, ठीक है। लिंक इसका आपको यहाँ पे आई बटन पे मिल जाएगा या तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप उस वीडियो को देख करके आप यहाँ पे Credit Card Apply कर सकते हैं। तो दोस्तों दूसरा पॉइंट ये था कि आप क्रेडिट कार्ड किसी भी बैंक का ले लें और उससे जो भी आप यहाँ ई एम आई पे सामान लेते हैं या जो भी सामान लेते हैं, ठीक है, फ्यूल भरवाने में, वो भी एक तरह का लोन ही होता है। जैसे कि आपको बैंक में क्रेडिट कार्ड में जो भी आपको यहाँ पे क्रेडिट देता है, लिमिट देता है खर्च करने के लिए, वो भी आपको यहाँ पे एक लोन ही दिया जाता है। जिसमें कि आप मान लीजिए कि आपके कार्ड पे यहाँ पे बीस हज़ार का लिमिट है और यहाँ पे आप जो दस हज़ार का सामान खरीदे हैं तो आप यहाँ पे बैंक से दस हज़ार मान लीजिए आप लोन लिए हैं, ठीक है, और उसका जो भी पेमेंट होता है वो टाइम टू टाइम अगर आप पेमेंट कर देते हैं, इसमें आपका यहाँ पे cibil score भी यहाँ पे तेज़ी से बढ़ता है, क्योंकि बैंक वालों के पास आपका यहाँ पे क्रेडिट हिस्ट्री यानी cibil score यहाँ पे अपडेट होते जाता है, ठीक है। और यहाँ पे उसको लगता है कि ये टाइम टू टाइम पेमेंट कर रहा है, इसके तहत आपका यहाँ पे cibil score अगर यहाँ पे तेज़ी से बढ़ जाता है यानी सात सौ पचास से प्लस आ जाएगा, तो आप यहाँ पे कहीं भी बैंक में आप यहाँ पे लोन लेने के लिए जाएंगे तो वहाँ पे आपको ज़्यादा परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो ये दो पॉइंट था कि सबसे पहला आप यहाँ पे दस दस हज़ार के आप छोटी एफ डी करवा के आप यहाँ पे इस cibil score यहाँ पे टाइम टू टाइम आप पेमेंट करते हैं तो उससे भी आपका यहाँ पे cibil score बढ़ता है। और दूसरा ये पॉइंट था कि आप जो है क्रेडिट कार्ड लेकर के आप उसका भी टाइम टू टाइम पेमेंट करते हैं तो इससे भी आपका यहाँ पे cibil score बढ़ता है। और मैं आपको तीसरा एक अलग से पॉइंट बताता हूँ कि cibil score आपको मेंटेन रखने का। तो सबसे पहले तो यहाँ पे आप जो है cibil score को मेंटेन रखने के लिए सबसे पहला पॉइंट ये है कि आप जब भी बैंक से किसी को लोन लेते हैं या तो आप क्रेडिट कार्ड लेते हैं, उससे जो भी खर्च करते हैं उसका आप यहाँ पे जो है टाइम टू टाइम पेमेंट कर देना चाहिए। अगर आप टाइम टू टाइम पेमेंट नहीं करते हैं तो इसमें आपका यहाँ पे cibil score पे काफ़ी ज़्यादा इंपैक्ट पड़ता है, यानी cibil score जो भी आपका होता है वो यहाँ पे नीचे चले जाता है, ठीक है। अगर आप इसका यहाँ पे टाइम टू टाइम पेमेंट कर देते हैं, इसमें आपका यहाँ पे cibil score भी यहाँ पे इंप्रूव होते जाएगा और यहाँ पे आपको बैंक से लोन लेने की समस्या भी आपको यहाँ पे कम हो जाएगा। और दूसरा यहाँ पे जो cibil को मेंटेन रखने का पॉइंट है कि क्रेडिट यूटिलाइजेशन को रेशियो को बढ़ने ना दे, ठीक है। यानी आपके क्रेडिट कार्ड पे जितना भी लिमिट है मैक्सिमम आप यहाँ पे उसमें थर्टी परसेंट ही उससे यूज़ करें, ताकि आप जो है थर्टी परसेंट से आप ज़्यादा यूज़ करते हैं तो उसमें आपको यहाँ पे ज़्यादा टेंशन हो जाता है, जिसके बावजूद अगर आप पेमेंट नहीं कर पाते तो इसमें आपका यहाँ पे cibil पे बहुत ही ज़्यादा गहरा इंपैक्ट पड़ता है। और तीसरा यहाँ पे जो है cibil score मेंटेन करने का है कि आप ज़्यादा क्रेडिट कार्ड ना लें और ना ही ज़्यादा आप अपने नाम पे लोन लें, ठीक है। अगर आपके पास हो सकता है कि मल्टीपल लोन है, मल्टीपल लोन लिए हैं और आप कभी कभी मान लीजिए कि आप जो भी लोन लिए उसका यहाँ पे जो है पेमेंट करने के लिए आप भूल जाते हैं, तो इसमें भी आपका यहाँ पे cibil पे यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इंपैक्ट पड़ेगा, जिसके बावजूद यहाँ पे आपका cibil score काफ़ी नीचे आते जाएगा, ठीक है। ये आपको यहाँ पे तीसरा पॉइंट ध्यान देना है। और चौथा जो लास्ट पॉइंट है cibil score मेंटेन करने का, वो पॉइंट ये है कि आप जब भी कोई लोन लेते हैं और उसका टाइम टू टाइम पेमेंट कर देते हैं, तो आप जब टाइम टू टाइम पेमेंट करने के बाद आपका यहाँ पे लोन क्लोज हो जाता है, तब आप जो है अपने बैंक से जा करके जहाँ पे भी लोन लिए हैं वो बैंक में जा करके आपको नो ड्यू सर्टिफिकेट ले लेना है, ठीक है। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर देना है। तो दोस्तों मिलते हैं हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।